Hello friends, welcome to my Study Fit of Physical Education channel. दोस्तों, आज के सेशन में पंद्रह एमसीक्यू क्वेश्चन हैं। जैसा कि आपकी बीपीएससी में पूछा जाता है उसी प्रकार से मैंने क्वेश्चन सेटअप किया हुआ है। पांच ऑप्शन पूछे जाते हैं, पांच ऑप्शन सेटअप करके मैं लाई हुई हूँ। ये PRACTICE 2 है। एंड दोस्तों, ये जितने भी पहले पूछे गए हैं all physical education competition exam में, उसमें से मैं मोस्ट मोस्ट क्वेश्चंस को छांट कर मैं आपके सामने उपस्थित कर रही हूँ, जो आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं कोशिश करूँगी कि बीस बीस क्वेश्चन रहें, जैसा मेरे को टाइम मिल पाता है मैं वैसा करती हूँ, और कोशिश करूँगी एक भी दिन वीडियो स्किप ना हो। आप शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिएगा। एक एक क्वेश्चन को मैं पूरे एक्सप्लेन के साथ पढ़ा रही हूँ। एंड इक्कीस को आपको एग्जाम है, इक्कीस से पहले तक सभी मोस्ट चीज़ें मैं प्रैक्टिस कराने की कोशिश करूँगी। आप मेरे साथ बस बने रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस के तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, भारत सरकार के खेल विभाग ने भारतीय खेल प्राधिकरण का प्रस्ताव कब सर्वसम्मति से पास किया? भारतीय खेल प्राधिकरण, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, यानी when did the sports department of the government of India unanimously pass the proposal of the India Indian sports authority. दोस्तों, यहाँ पे भारत सरकार ने खेल विभाग, भारत सरकार की जो खेल विभाग, वो भारतीय खेल प्राधिकरण का प्रस्ताव को सर्वसम्मति से कब पास किया? तो दोस्तों, यहाँ पे आपने क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ चौरासी। जैसा कि आप जानते हैं, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना हुआ पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ चौरासी। दोस्तों, कल मैंने आपको आईओसी का जो स्थापना हुआ था तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को हुआ था। और मैंने कभी-कभी मिस्टेक होता है दोस्तों, मैं तेईस जून को पच्चीस जून बोल दी हूँ, इसलिए उस कंफ्यूजन में मत होइएगा। आईओसी की स्थापना तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को हुआ था पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर, याद रखिएगा। और तेईस जून को ही मेरे माइंड में तेईस जून चल रहा था, तेईस जून अंदर से बोल रहे थे लेकिन मुंह से पच्चीस जून निकला था। इससे ऐसे में आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है दोस्तों, सॉरी इसके लिए, बट आप याद रखिएगा तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को आईओसी की स्थापना हुआ था पेरिस में, पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा किया गया था। यहाँ पे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया भारतीय खेल प्राधिकरण की बात हो रही है, तो ये पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को स्थापित किया गया था और भारत सरकार के द्वारा सर्वसम्मति से पास किया गया था।
एंड दोस्तों जो यह 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को भारत सरकार के यूथ अफेयर्स और खेल मंत्रालय के विभाग द्वारा इसको पास किया गया था। एंड इसमें आम सभा में तिरालीस सदस्य होते हैं और कार्यकारी सभा में अट्ठाईस सदस्य होते हैं। एंड दोस्तों जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, इसकी चार कार्यात्मक खंड हैं, जिसे फंक्शनल विंग भी कहा जाता है, जिसमें से पहला है अकादमिक या शैक्षिक खंड, दूसरा संचालन खंड एंड तीसरा स्टेडिया खंड और तीसरा टीम संचालन खंड। जिसमें से अकादमिक खंड यानी शैक्षिक खंड बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो साई के दो शैक्षिक खंड यानी अकादमिक खंड कौन है? तो दो है इसमें, एक खेलों के लिए अकादमिक खंड और दूसरा शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड। खेलों के लिए अकादमिक खंड N S N I S Patiala है, यानी Netaji Subhash national institute of sports है खेलों के लिए अकादमिक खंड साई का, और साई के शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड है त्रिवेंद्रम में L N C P E के रूप में सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पचासी को इस उद्देश्य से स्थापित किया गया था। तो यहाँ भी याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है खेलों के अतिरिक्त ऊर्जा सिद्धांत, खेलों के अतिरिक्त ऊर्जा सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया, यानी who pronounce the surplus energy theory of game. तो दोस्तों अतिरिक्त शक्ति सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया, सरप्लस एनर्जी थ्योरी को? तो इसको प्रतिपादित किया है का हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर ने। किसने प्रतिपादित किया है दोस्तों? हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर ने। यहाँ पे आपको हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर दिख नहीं रहे हैं कोई ऑप्शन में, तो क्या सही हो जाएगा? यहाँ पे कार्ल ग्रुस जो है वह भविष्यदर्शी सिद्धांत या पूर्वानुमानित सिद्धांत या एंटीसिपेटरी थ्योरी को प्रतिपादित किए हैं, तो ये आपका गलत हो जाएगा। एंड पैट्रिक हेडरसन जो है वो डब्ल्यू पैट्रिक ने मनोरंजनात्मक सिद्धांत रिक्रिएशनल थ्योरी दिया है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। स्टेनले हॉल ने पुनः अवलोकन धारणा यानी पुनः कथन या पुनर्वृत्ति या रिकैपिचुलेटरी थ्योरी को दिया है, तो स्टेनली हॉल भी आपके गलत हो जाएंगे। तो इसमें से कोई नहीं ऑप्शन आपका राइट होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाए, इसमें से कोई नहीं। दोस्तों जिस प्रकार से पूछा जाता है बीपीएससी में उसी तरह मैंने आपको सेटअप किया हुआ है। पहले से इस तरह का अभ्यास रहेगा तो कोर्स परीक्षा में आपको उतना दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पे खेलों के अतिरिक्त सिद्ध, ऊर्जा सिद्धांत यानी सरप्लस एनर्जी थ्योरी के प्रतिपादक हैं हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर, ठीक है। एंड साइको एनालिटिक थ्योरी मनोविश्लेषण धारणा के प्रवर्तक हैं सिगमंड फ्रॉयड। रेचन विरेचन धारणा एंड सामाजिक धारणा सोशल थ्योरी अरस्तु ने दिया है। खेल ही जीवन है धारणा के प्रवर्तक हैं जॉन डीवी एंड सहज प्रवृत्ति धारा इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी को दिया है विलियम मैकडूगल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3000 मीटर स्टीपल चेज दौड़ में कितनी पानी बाधाएं पार करनी पड़ती हैं? तो आपको मैंने एथलेटिक्स वाले Playlist में जाएंगे तो स्टीपल चेज दौड़, बाधा दौड़, सभी चीज़ों को बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है। तो 3000 मीटर स्टीपल चेज दौड़ में कितनी बाधाएं पार करनी पड़ती हैं? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं स्टीपल चेज रन में जो है कुल 35 बाधाएं होती हैं। कुल बाधा पूछेगा तो 35 बाधा, कुल कितनी बाधाएं होती हैं? 35, जिसमें से 28 जो है, 28 बाधाएं कितनी होती हैं? 28 बाधा होती हैं, ठीक है। और 7 जो है, 7 क्या होती हैं? जल कूदे होती हैं, ठीक है। तो कुल 28 बाधाएं होती हैं, 28 बाधा और 7 जलकूद। तो यहाँ पे कितना क्या पूछा है, कितनी पानी बाधाएं यानी कि जल कूदों को पार करना पड़ता है। तो इसमें पानी बाधा यानी जल कूदों को कितना पार करना पड़ेगा दोस्तों, कौन सा आंसर राइट होगा? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका 7 जल कूदों को यानी पानी बाधाओं को पार करनी पड़ेगी। तो कुल 35 बाधा, इसमें 28 बाधाएं और 7 जलकूद होता है, जिसमें से पूरा 7 चक्कर लगाया जाता है। प्रत्येक चक्कर में 4 बाधाएं होती हैं और एक पानी बाधा होती है, यानी कुल 5 बाधाएं, जिसमें से 4 बाधाएं एक पानी बाधा, तो 7 पचे 35, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्राथमिक उपचार का आकस्मिक स्थिति में सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है? जो फर्स्ट एड होता है प्राथमिक उपचार, जिसमें सी आर आई, जिसमें राइस आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग किया जाता है। किसका? आर आई सी ई, ठीक है। लेकिन प्र-, वर्तमान में प्राथमिक उपचार में P R I C E, P R I C E पद्धति का प्रयोग किया जाता है। तो सबसे पहले क्या होता है, पी का मतलब हो जाता है प्रोटेक्शन, यानी सबसे पहले उसकी जो भी सुविधा है उससे उसका जीवन बचाना। उसके बाद आर से हो जाएगा रेस्ट उसको दो, आई से उसको बर्फ लगाओ, ठीक है, बर्फ से मालिश करना, सी से कंप्रेजन यानी उसे दबाना, ई से एलिवेशन यानी कि उसको हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। तो यहाँ पे प्राथमिक उपचार की बात कर रही है। क्वेश्चन टाइप दूसरा है कि प्राथमिक उपचार का आकस्मिक स्थिति में सबसे महत्वपूर्ण, एकाएक दुर्घटना हो गया, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो भी हमारे पास साधन उपलब्ध होगा सबसे पहले उसी से हम जीवन बचाएंगे, तब दूसरा हम उपाय सोचेंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो भी सुविधा उपलब्ध हो उसकी मदद से जीवन बचाना, ठीक है, यानी saving life with the help of whatever facility is available. Next question है कि यदि सीखे जाने वाली नई निपुणता पहले से सीखी गई निपुणता से भिन्न है तो इसे सीखने के स्थानांतरण को क्या कहेंगे? ठीक है, if the new skill to be learned is different from the skill already learned then it is called transfer of learning. तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, जैसे कि सीखने के प्रशिक्षण के स्थानांतरण के सिद्धांत जो है क्या होता है, जब कोई किसी विषय या अथवा परिस्थिति में सीखी गई बातों का या ज्ञान दूसरे विषय को सीखने में सहायता करता है या बाधा उत्पन्न करता है तो उसे हम सीखने का स्थानांतरण कहते हैं। तो ये तीन प्रकार का होता है, धनात्मक यानी सकारात्मक, ऋणात्मक एंड शून्यात्मक। यदि पहले का ज्ञान नवीन ज्ञान को सीखने में सहायता करे तो उसे हम कहते हैं धनात्मक या पॉजिटिव ट्रांसफर या सकारात्मक ट्रांसफर, जैसे टेनिस का बैडमिंटन में। एंड ऋणात्मक स्थानांतरण क्या होता है, जब पहले का सीखा हुआ ज्ञान नवीन ज्ञान को सीखने में या अर्जन करने में बाधा उत्पन्न करे तो उसे हम ऋणात्मक या ऋणात्मक स्थानांतरण कहेंगे। जैसे साइकिल का नाव में, साइकिल चलाने का नाव में क्या होगा, ऋणात्मक स्थानांतरण होगा। एंड तीसरा होता है शून्यात्मक स्थानांतरण, जब पहले का ज्ञान या अनुभव नवीन ज्ञान प्राप्त करने में न सहायता उत्पन्न करे न बाधा उत्पन्न करे तो उसे हम शून्य स्थानांतरण कहते हैं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन क्या पूछा है कि सीखे जाने वाले नए कार्य है और पहले से सीखी गई निपुणता से वो भिन्न है, तो एकदम भिन्न है तो न वो बाधा उत्पन्न करेगा और न तो सहायता करेगा, तो यहाँ पे शून्य स्थानांतरण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा, ठीक है, जीरो ट्रांसफर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हृदय गति को परिभाषित किया गया है। तो दोस्तों हार्ट रेट को कैसे प्रभावित करते हैं, आप परिभाषित करते हैं? आपको हार्ट रेट पूछा जाता है तो क्या बताते हैं? आप कहते हैं ना कि प्रति मिनट इतना होता है नॉर्मली, अधिकतम न्यूनतम ऐसे बताते हैं प्रति मिनट की दर से। तो एक मिनट में जितना हमारा हृदय धड़कता है उसी को हम हृदय गति कहते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रति मिनट दिल के संकुचन की संख्या, number of heart contraction per minute, number of heart contraction per minute. एक मिनट में जितने दिल का संकुचन यानी कंट्रैक्शन होता है वही आपका हृदय गति होता है। जैसे कि दोस्तों हृदय गति जो है जब दिल धड़कता है यानी कि हार्ट रेट जो होता है जब धड़कता है तो उसमें दो ध्वनि सुनाई देती है, लब और डब। तो दो ध्वनि कब सुनाई देती है? जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, जैसे कि हृदय में चार वाल्व होते हैं, दाएं अलिंद दाएं निलय के बीच ट्राइकस्पिड वाल्व, बाएं अलिंद बाएं निलय के बीच बाइकस्पिड या मिट्रल वाल्व, ठीक है, और दाएं निलय और पल्मोनरी धमनी के बीच जो है पल्मोनरी वाल्व और बाएं निलय और महाधमनी के बीच एरोटिक वाल्व होता है, ठीक है। तो जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व यानी दरवाजे एक साथ बंद होती हैं तो प्रथम ध्वनि सुनाई देती है लब, और उसके बाद जब दो सेमिलुनर वाल्व यानी एरोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व बंद होते हैं तो निलय जो है डायस्टोल के समय दाब कम होने के कारण आवाज़ डब की तरह सुनाई देती है, ठीक है। तो याद रखिएगा लब डब ध्वनि सुनाई देती है, लब डब। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि संतुलन निर्भर करता है, बैलेंस डिपेंड्स ऑन। तो दोस्तों संतुलन किस पर निर्भर करता है? यहाँ पे हो जाएगा वस्तु के चौड़े आधार पर। पहले हम इसका एक्सप्लेन कर देते हैं जो संतुलन होता है होता क्या है। संतुलन क्या होता है? इक्विलिब्रियम या बैलेंस। जब किसी वस्तु पर कोई बल इस तरह से कार्य करे कि वस्तु ना तो रेखीय गति करे और न घूर्णन गति करे तो उसे हम संतुलन कहते हैं। संतुलन के लिए निम्न कारक, संतुलन जो है निम्न कारकों पर निर्भर करता है। पहला कारक हो जाता है केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण बल बिंदु यानी सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट। यानी संतुलन में कोई वस्तु तब तक रहेगा जब तक उसका सेंटर ग्रेविटी पॉइंट यानी आधार बेस के ऊपर रहे, सीजी पॉइंट जो है बेस के ऊपर रहे। यानी कि जिसका सेंटर ग्रेविटी पॉइंट जितना नीचे रहेगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। जैसे कि महिलाओं का सीजी पॉइंट पुरुषों की अपेक्षा नीचे होता है, इसलिए संतुलन वाली क्रियाएं जो है महिलाएं ज़्यादा अच्छा करती हैं। दूसरा कारक होता है संतुलन का आधार का आकार कैसा है। यदि आधार जितना बड़ा होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। आधार चौड़ा होने से उसका सीजी पॉइंट शिफ्ट हो जाता है, जिससे गुरुत्वाकर्षण रेखा आधार पर ही रहती है, बाहर नहीं जाती है। तीसरा कारक होता है फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, जैसे कि हमारे कान में एंडोलिम्फ संतुलन में सहायक करता है, अपनी जगह से हिल जाने पर चक्कर आने लगता है। एक कारक होता है विजुअल तथा काइनेस्थेटिक सेंस, ये अपने आप आती है। उदाहरण के लिए हमारा पैर कांच पर पड़ने वाला होता है तो उससे हम चटकी से पहले ही अपने पैर को हटा लेते हैं, इसे काइनेस्थेटिक सेंस कहते हैं, जो हमारे बॉडी में अपने आप होता है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा है, संतुलन निर्भर करता है, बैलेंस डिपेंड्स ऑन, यहाँ पे वस्तु के चौड़े आधार यानी width base of the object and दोस्तों वस्तु के गुरुत्वा गुरुत्वीय केंद्र पर, ठीक है, centre of gravity of the object, यानी कि वस्तु का चौड़ा आधार हो तो संतुलन सही होगा, एंड सेंटर ग्रेविटी पॉइंट जितना नीचे रहेगा उतना ही संतुलन अच्छा होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, more than on more than one of the above, यानी कि उपरोक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। इस तरह से आपको क्वेश्चन को समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बाह्य उत्प्रेरणा नहीं है? Which of the following is not an external motivation? कौन नहीं है दोस्तों? यहाँ पे देख सकते हैं रिवार्ड यानी कि पुरस्कार आपका एक्सटर्नल मोटिवेशन है कि कोई काम किया उसको पुरस्कार दे दिए तो उस पुरस्कार के चलते वो फिर से और बेहतर बेहतर करने की कोशिश करेगा, तो वो एक्सटर्नल मोटिवेशन के कारण कर रहा है। आपने किसी का प्रशंसा किया, प्रेज उसको दिया, तो उस प्रशंसा के कारण सोचेगा कि मैं करूँगा तो फिर से मुझे प्रशंसा मिलेगी, ये एक्सटर्नल मोटिवेशन है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा क्या है कि कौन यहाँ पे एक्सटर्नल मोटिवेशन यानी कि बाह्य उत्प्रेरणा नहीं है। इच्छा दोस्तों, इच्छा, आप अपनी आंतरिक इच्छा से कोई कार्य कर रहे हैं तो ये आपका इंटरनल मोटिवेशन है, यानी आंतरिक मोटिवेशन है, यानी कि यह इच्छा जो है आपका एक्सटर्नल मोटिवेशन नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डिजायर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन का परस्पर संबंध निम्नलिखित ढंग से है। Testing, measurements and evaluation are related to each other in the following manner. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, टेस्ट, मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन ये तीनों आपस में जुड़ी रहती हैं। ठीक है, जब तक टेस्ट नहीं होगा यानी परीक्षण नहीं होगा, परीक्षण क्या, जो आपने पढ़ा, ठीक है, और जो आप ट्रेनिंग कर रहे हैं या कोई परफॉर्मेंस करने वाले हैं, तो आप सबसे पहले क्या करते हैं, उसकी जो परीक्षा देते हैं। परीक्षा देने के बाद हम उसको क्या करते हैं, चेक करते हैं यानी मापन करते हैं, उस मापन को हम किसमें करते हैं, संख्या में लिखते हैं कि इतना परसेंट वृद्धि हुआ, इतना इतने बच्चे हैं, इन बच्चों में इतना, ये इतने इतने बच्चों ने इतने इतने लाया। फिर उसका हम मूल्यांकन करते हैं सबसे बेस्ट कौन है, इसमें क्या कमियां हैं, क्या सुधार करना है। तो सबसे पहला स्टेप क्या हुआ, परीक्षण हुआ। इस प्रकार यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा परीक्षण जो है मापन एवं मूल्यांकन का हिस्सा है। परीक्षण किसका हिस्सा है, मापन और मूल्यांकन का हिस्सा है। ठीक है, testing is part of measurement and evaluation, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कारकों में से कौन सा प्रभाव समय सारणी पर पड़ता है? दोस्तों आप किसी का समय सारणी बना रहे हैं, टाइम टेबल बना रहे हैं, ठीक है। Which of the following factors effect of the time table. तो दोस्तों यहाँ पे टाइम टेबल बना रहे हैं तो आपको देखना होगा कि कितने विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देखेंगे आप, कितने उपकरण हैं, अवेलेबल इक्विपमेंट देखेंगे, मौसम कैसा है यानी वेदर देखेंगे। इन सभी को देखते हुए आप समय सारणी बनाएंगे। इसका मतलब है कि ये सभी फैक्टर जो है समय सारणी पर प्रभाव डालते हैं। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा more than one of the above, यानी कि उपरोक्त में से एक से अधिक। ठीक है दोस्तों, एक से अधिक अगर ऑप्शन सही रहेगा तो आप डी लगाएंगे, उपरोक्त में से एक से अधिक। कोई सही नहीं रहेगा तो ई वाला ऑप्शन पर चले जाएंगे, उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय एवं फेफड़े नियंत्रित किए जाते हैं। Heart and lungs are controlled by, किसके द्वारा कंट्रोलेड किए जाते हैं? तो कल ही में एक क्वेश्चन आया था कि रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन तंत्र को कौन नियंत्रित करता है, तो वहाँ भी था आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें, मेडुला ऑब्लांगेटा के द्वारा। किसके द्वारा? मेडुला ऑब्लांगेटा के द्वारा। क्या पे मेडुला ऑब्लांगेटा आपका राइट आंसर होगा, option number C. Medulla oblongata क्या करता है दोस्तों, यह सभी जैविक क्रियाओं को नियंत्रित करता है जिन पर हमारी इच्छा को कोई फर्क नहीं पड़ता, जैसे कि blood circulation, digestive system, respiratory system यानी श्वसन तंत्र, heart rate, digestion and smooth speech and जठर मार्ग को स्राव होने वाले पदार्थों तथा प्रेरक क्रियाओं का नियंत्रण करना। दोस्तों इन सभी का नियंत्रण करता है मेडुला ऑब्लांगेटा। अगर मेडुला ऑब्लांगेटा पर चोट लग जाती है तो इन ये सभी क्रियाएं बाधित हो जाती हैं और इंसान की मृत्यु हो जाती है। इसलिए मस्तिष्क का ये जो पिछला वाला भाग है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है वो तीन प्रकार का होता है।
नर्वस सिस्टम तीन प्रकार का होता है, तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम यानी सी एन एस, दूसरा होता है P N S, C N S, P N S, A N S. C N S central nervous system जिसमें हमारा ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड आता है। दूसरा होता है P N S peripheral nervous system जो जिसमें तिरालीस जोड़े नाड़ियाँ निकलती हैं, जिसमें से बारह जोड़े नाड़ियाँ मस्तिष्क के द्वारा कॉर्निथल नाड़ी और इकतीस जोड़े नाड़ियाँ स्पाइनल नाड़ी स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा। तीसरा होता है ए एन एस यानी ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, जिसमें अनुकंपी और परानुकंपी यानी कि सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम आता है, जिसमें से हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है इसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आता है। जो ब्रेन होता है, ब्रेन को तीन भागों में बांटा गया है, fore brain, mid brain and hind brain, यानी अग्र, मध्य और पश्च ब्रेन। अग्र मध्य ब्रेन में हमारा प्रमस्तिष्क यानी सेरेब्रम आता है, जो सबसे बड़ा भाग होता है, एंड लिम्बिक सिस्टम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस, ये सभी फोर ब्रेन अग्र मस्तिष्क के अंतर्गत आते हैं। मध्य मस्तिष्क के अंतर्गत कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरेब्रल पेनिकल आता है और हिंड ब्रेन यानी पश्चिम मस्तिष्क के अंतर्गत सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा आता है। इसमें से अग्र मस्तिष्क जो प्रमस्तिष्क होता है, सेरेब्रम होता है, ये तार्किक यानी सोचने, समझने, कल्पना शक्ति, स्वाद, सुनने, सभी प्रकार की चीजें, बुद्धिमत्ता और चिंतन का केंद्र होता है। एंड जो हमारा थैलेमस होता है, थैलेमस क्या होता है, ठंडा और गर्म, ठंडा गर्म और दर्द का अनुभव कराता है। और इसी में रिले स्टेशन होता है थैलेमस में, जो संवेदी कोशिकाओं के, के झुंड यहाँ पे आते हैं, यानी कि जो संवेदी तंत्रिकाओं से आए हुए आवेग यानी संदेश होते हैं वो यहाँ पे आकर ही थैलेमस के पास सबसे पहले आते हैं और फिर थैलेमस इसको सेरेब्रम के संबंधित क्षेत्र में भेजता है। और उसी प्रकार जो मोटर, जैसे कि दो नर्व होते हैं, एक सेंसरी नर्व एक मोटर नर्व। हमारे ज्ञानेंद्रियों से संदेश को मस्तिष्क तक कौन पहुंचाता है, सेंसरी नर्व। और मस्तिष्क से जो कैलकुलेशन होता है उन सभी चीज़ों को हमारे मांसपेशियों तक कौन पहुंचाता है, मोटर नर्व। ठीक है, तो सेरेब्रम के संबंधित क्षेत्रों के मोटर तंत्रिकाओं से आए हुए आवेगों को मस्तिष्क से संबंधित अंग तक भेजने का कार्य यह, यह करता है, यानी रिले स्टेशन का कार्य करता है, यानी यहाँ पे रुक कर ही दूसरे जगह जाता है। ठीक है, और हाइपोथैलेमस क्या होता है दोस्तों, हाइपोथैलेमस जो है यह सभी प्रकार के संवेदनाओं, भावनाओं का केंद्र होता है। प्रेम, घृणा, हर्ष, विषाद, क्रोध, सेक्स, यानी सभी प्रकार की भावनाओं का केंद्र हाइपोथैलेमस होता है। और यहाँ पे हाइपोथैलेमस जो है ताप नियंत्रण केंद्र, ताप को नियंत्रित करता है, हार्मोन को नियंत्रित करता है एंड जल संतुलन बनाता है। और हाइपोथैलेमस हाइपोथेल हार्मोन को भेज, भेजता है एंड भूख प्यास लगने का केंद्र भी हाइपोथैलेमस होता है। कार्बोहाइड्रेट और वसा का पाचन जैसे उपापचय जैसे कार्य भी हाइपोथैलेमस के द्वारा होता है। एंड ये होगा अग्र मस्तिष्क। पश्चिम मस्तिष्क में आपका होता है कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिब्रल पेडंकल। कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है सुनने, देखने और सुनने पर संतुलन करता है। दोस्तों मध्य मस्तिष्क, पोन्स वेरोली तथा मेडुला ऑब्लांगेटा, ये तीनों मिलकर मस्तिष्क का स्तंभ यानी ब्रेन स्टेम बनाते हैं। मध्य प्रदेश का जो एमपी टेट में आपने एग्जाम दिया था उसमें टेट में पूछा हुआ था कि मस्तिष्क का ब्रेन स्टेम किसे कहा जाता है, कौन कौन से पार्ट मिलकर बनते हैं। तो मध्य मस्तिष्क, पोन्स वेरोली और मेडुला ऑब्लांगेटा एक सीध में होते हैं, ठीक है। तो एक स्तंभ का कार्य करते हैं मध्य मस्तिष्क, पोन्स वेरोली, मेडुला मेडुला ऑब्लांगेटा। मध्य मस्तिष्क, पोन्स वेरोली, मेडुला ऑब्लांगेटा, ये तीनों मिलकर मस्तिष्क का स्तंभ यानी ब्रेन स्टेम बनाते हैं। दोस्तों पश्च मस्तिष्क के अंतर्गत सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा आता है। मेडुला ऑब्लांगेटा के बारे में मैंने बता चुका है, बता चुकी हूँ। और सेरिबेलम जो होता है उसको छोटा मस्तिष्क भी कहा जाता है। और यह क्या करता है, हमारे शरीर के जितने भी गति होती है, मोमेंट्स वाले आसन यानी बॉडी पोस्चर से संबंधित और बॉडी बैलेंस तथा इन सभी को संचालित करता है। मतलब इसके नृत्य करते समय अथवा खेलते समय या संतुलन बनाने के कार्य करता है सेरिबेलम। इसके कारण गिरे बिना हम चल सकते हैं, इसी के कारण हम नई चीज़ें सीख सकते हैं सेरिबेलम के कारण। और मेडुला ऑब्लांगेटा जो है वो सभी अनैच्छिक क्रियाओं जैसे कि ब्लड सर्कुलेशन, पाचन तंत्र, हार्ट रेट एंड इन सभी श्वसन तंत्र, इन सभी को नियंत्रण करता है मेडुला ऑब्लांगेटा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऊतक शरीर का संरक्षण करता है? Which tissue protect protects the body. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं ऊतक क्या होता है, समान कार्य और समान रचना करने वाली कोशिकाओं के समूह को ही हम ऊतक यानी टिश्यू कहते हैं। ये टिश्यू काइंड ऑफ टिश्यू पांच चार प्रकार के होते हैं। ऊतक एपिथेलियल टिश्यू यानी उपकला ऊतक, कनेक्टिव टिश्यू यानी संयोजित ऊतक, मस्कुलर टिश्यू यानी पेशी ऊतक, नर्वस टिश्यू यानी कि तंत्रिका ऊतक। ये चार प्रकार के टिश्यू होते हैं जिसमें से हमारे बॉडी की संरक्षण कौन करता है, हमारे समस्त बॉडी के ऊपर एंड रक्त नलिकाओं एंड श्वसन नलिकाओं में जो है प्रोटेक्ट प्रदान करती है, तो वो होती है आपका एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है, उपकला ऊतक को एपिथेलियल टिश्यू यानी उपकला ऊतक।
ठीक है, उपकला ऊतक की खोज अठारहवीं सदी में रियूस डच वैज्ञानिक ने किया था खोज, और इसकी उत्पत्ति एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म से भ्रूण के तीनों प्राथमिक जनन स्तरों से होता है और शरीर की बाहरी एवं आंतरिक सतहों पर महीन परतों के रूप में आवरित रहते हैं। ये एपिथेलियल टिश्यू जो होती है शरीर के बाहरी परत जो हमारी त्वचा पर ऊपर है वो भी एपिथेलियल टिश्यू ही है। आंतरिक सतहों पर महीन परतों के रूप में आवरित रहते हैं, पूरे शरीर को ढक कर रखती है, सुरक्षा प्रदान करती है। इसके कारण ही एपिथेलियल टिश्यू के कारण ही गुहिकाओं तथा खोखली एवं स्पंजी ऊतकों का आवरण नम रहता है, जिससे हमारे मुख गुहा, स्किन, नासा गुहा, फेफड़े, आमाशय, आंतों की आंतरिक सतह, लीवर, ये सभी को प्रोटेक्शन प्रदान करता है, शरीर की संरक्षण प्रदान करता है एपिथेलियल टिश्यू यानी उपकला ऊतक। इस ऊतक से म्यूसिलेज स्रावित होता है, पानी तथा प्रोटीन को ऑब्जर्व करने में सहायता करता है तथा बेकार पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने में सहायता करता है उपकला ऊतक। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंडोमोर्फ में निम्न में से कौन सी विशेषता होती है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं एंडोमोर्फ, मेसोमोर्फ, एक्टोमोर्फ, इस बॉडी टाइप्स को बांटा है शेल्डन ने। तो शेल्डन ने बॉडी टाइप्स को तीन भागों में बांटा है, एंडो, मेसो एंड एक्टोमोर्फ। तो इनको तीनों के बारे में इन्होंने शरीर का आकार, ढांचा और बॉडी कंपोजिशन के आधार पर इन्होंने बांटा है। तो ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। एंड इनका एंडोमोर्फ जो है गोलकाय बॉडी होता है और एंडोमोर्फिक बॉडी को विसरोटोनिक भी कहा जाता है। ये शरीर मोटा, गोल, कोमल, बहुत खाने की प्रवृत्ति वाला, आराम तलब, विनोद प्रिय, मिलनसार होता है। यह ये जो होता है यह जिसका संबंध मुख्य रूप से ताकत से होती है, जैसे कि पावर लिफ्टिंग, गोला फेंक, तसरी फेंक, सुमो कुश्ती में अच्छे होते हैं, एजिलिटी स्पीड वाले में अच्छे नहीं होते हैं। एंड दूसरा बॉडी टाइप इन्होंने बांटा है मेसोमोर्फिक, जो सुडौलकाय बॉडी होता है, मजबूत बॉडी होता है, जिसे सोमेटोटोनिक भी कहा जाता है। इसमें अस्थि पंजर पेशियाँ जो है विकसित मजबूत होती हैं, स्वास्थ्य अच्छा, बदन फुर्तीला होता है। ये साहसी, निडर, उत्साही, अधिकारपूर्ण प्रवृत्ति और कठिनाई में अधिक सक्रिय होते हैं और ताकत, चपलता तथा चाल से संबंधित खेलों के लिए अच्छे होते हैं मेसोमोर्फिक सभी चीज़ों के लिए। तीसरा इन्होंने बांटा है एक्टोमोर्फिक, अस्थि प्रधान संरचना। मसल्स प्रधान कहेगा तो मेसोमोर्फिक, अस्थि प्रधान कहेगा दुबला पतला शरीर तो एक्टोमोर्फिक। एक्टोमोर्फिक को सेरेब्रोटोनिक भी कहा जाता है, प्रमस्तिष्क प्रधान, क्योंकि ये ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। और ये एक्टोमोर्फिक बॉडी लंबा, दुबला, कमजोर, सुंदर होते हैं। एंड ये जो होता है सहनशीलता यानी कि एंडोरेंस वाले खेलों जिम्नास्टिक में ज़्यादा अच्छा वर्चस्व बनाए रखते हैं। और ये एकांत प्रिय और सामाजिक अंतर्मुखी भावनाओं को दबा कर रखते हैं, दूसरों की सहायता लेने की अपेक्षा अपनी सीमाओं में रहने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पे पूछा है आपका एंडोमोर्फ में निम्न में से कौन सी विशेषता होती है?
तो ये इसमें सबसे पहले देखेंगे आपके ये गोल मोटोल ये मुलायम शरीर वाले होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे साहसी एवं स्पष्ट विचार तो आपका मेसोमोर्फिक का होता है, ये होगा नहीं, ठीक है। अपनी योग्यता का अधिक मूल्यांकन करते हैं, ये भी एक विशेषता है इनकी कि ये अपनी योग्यता का अधिक मूल्यांकन करते हैं। एंडोमोर्फिक वाले, ये पावर लिफ्टिंग, गोला फेंक, तसरी फेंक, सुमो कुश्ती, जिसमें स्ट्रेंथ यानी ताकत की आवश्यकता होती है, ज़्यादा अच्छा होते हैं। तो यहाँ पे option number A and C दोनों सही है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक, ठीक है, उपरोक्त में से एक से अधिक, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर इंग्लिश में देगा तो have a round plump and soft body, ठीक है, और यहाँ पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पेशी संस्थान पर व्यायाम का कौन सा प्रभाव नहीं है। तो सबसे पहले देखेंगे कि आप जब व्यायाम करते हैं तो पेशियों पर क्या-क्या प्रभाव पड़ता है, उसको अपने माइंड में तुरंत करिएगा, उसके बाद राइट आंसर आप दे लेंगे। सबसे पहले हम जो है प्रोटीन की मात्रा व वसा रहित भार बढ़ता है। Which of the following is not an effect of exercise on the muscular system. तो इसमें हम क्या करते हैं, increase in protein and fat free mass. तो फैट फ्री मास बोला है, तो जो भी हमारा जो वेट गेन होता है वो फैट फ्री वाला बढ़ता है, फैट वाला मा-, मास नहीं बढ़ता, भार नहीं बढ़ता। तो प्रोटीन की मात्रा भी बढ़ती है और फैट फ्री मास भी बढ़ता है। यहाँ पे ए आपका राइट हो रहा है, यानी प्रभाव पड़ता है। और दूसरा है बी है मायोग्लोबिन की धारिता बढ़ती है, बढ़ना, इंक्रीज इन मायोग्लोबिन कैपेसिटी। दोस्तों मायोग्लोबिन क्या होता है, जिस प्रकार हमारे रक्त में जो है ऑक्सीजन होता है आरबीसी में, उसी प्रकार कंकाल मांसपेशियों में एंड जो धारीदार मांसपेशियां होती हैं, हृदय मांसपेशी, इन सभी में मांसपेशियों में मायोग्लोबिन होता है, ठीक है। मायोग्लोबिन प्रोटीन होता है, जैसे हीमोग्लोबिन प्रोटीन होता है हमारे रक्त में। हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को ग्रहण करके ऑक्सीजन को शरीर, समस्त शरीर तक पहुंचाता है। लेकिन मायोग्लोबिन क्या करता है, यह हमारे मांसपेशी कोशिकाओं को ऑक्सीजन की पूर्ति करता है, ऑक्सीजन को बांधे रखने का काम करता है मायोग्लोबिन, ठीक है। और यह कुल पेशी प्रोटीन का लगभग दो परसेंट भाग होता है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन टी आई टू में पूछा हुआ था कि मांसपेशियों में एक प्रोटीन वर्णक है जो हीमोग्लोबिन के समान होता है, वो क्या कहलाता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ था BPSC TRE 2 में। तो क्वेश्चन पूछ सकता है इस प्रकार से भी, किसी प्रकार से भी, आपको याद रहेगा तो किसी प्रकार से घुमाएगा, आपको टेंशन नहीं होगा। तो यहाँ पे प्रोटीन की मात्रा और वसा रहित भार बढ़ता है, increase in protein and fat free mass. Fat free mass बढ़ना अच्छा है, यानी आपका भार बढ़ रहा है लेकिन फैट नहीं बढ़ रहा है तो अच्छी बात है, बट, अ, वसा वाला भार आपके लिए अच्छा नहीं है। तो वसा जो है आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपका वसा कटता है, वो आपकी बॉडी स्ट्रेंथ में जाता है। तो यहाँ पे वसा, शरीर की वसा बढ़ना ये गलत है, ठीक है, वसा नहीं बढ़ता है, वसा नहीं बढ़ता है। यहाँ पे प्रोटीन की मात्रा, वसा रहित भार बढ़ना यानी कि increase in protein and fat free mass, increase in myoglobin and capacity, myoglobin की धारिता यानी ऑक्सीजन ग्रहण करने की जो बांधने की क्षमता होती है मायोग्लोबिन में वो बढ़ती है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? More than one of the above, ठीक है, यानी कि उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से एक से अधिक आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का कि नेशनल फिटनेस कॉर्प्स कब आरंभ किया गया था? When was the national fitness corps started? दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेशनल फिटनेस कॉर्प्स कब स्टार्ट हुआ था, आपको पता होगा, आपको पता होगा तो राइट आंसर आप दे लेंगे, नहीं होगा तो नहीं दे पाएंगे इस क्वेश्चन का। जैसे कि आप जानते हैं उन्नीस सौ पैंसठ में नेशनल फिटनेस कॉर्प्स की स्थापना आरंभ हुआ था, तो यहाँ पे उन्नीस सौ पैंसठ कहीं दिया नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, उपरोक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ द एबव, ठीक है। नेशनल फिटनेस कॉर्प्स की आरंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में, याद रखिएगा कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज के सेशन का क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों जो भी क्वेश्चन में कुछ भी डाउट होगा तुरंत आप कमेंट में बताइए, क्योंकि जो भी गलतियां होंगी उसको मिलकर सॉल्व किया जाएगा। गलतियों से बचा जाए, यही आपको प्रैक्टिस करना है, जिससे आपको अपने परीक्षा में कोई मिस्टेक ना हो, कम से कम मिस्टेक हो। और दोस्तों डेली बेसिस पे मेरे साथ इसी तरह प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।